इसीलिए मैं कह रहा हूं कि अब Congress पार्टी को सुकेश कुछ तो सोचना पड़ेगा ना। वो तो अपने हिसाब से अगर ये मान ली तीन राज्य हार जाती है तो वो यही करेगी ना। आप एमएलए देखिए देश में किसके एमएलए सबसे ज्यादा, क्योंकि INDIA गठबंधन में अब Congress के लिए अपना जो एक स्टैचर है, अपना कद, वो बनाए रखने की जंग शुरू हो जाएगी। सबको इंतजार था ना।
छह तारीख की चर्चा, छह तारीख की चर्चा है कि छह तारीख को मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस इस बैठक को आहूत किया है। पिछले कुछ समय से वो बैठक नहीं हो पाई थी क्योंकि चुनाव में व्यस्त थे। नीतीश कुमार ने एक आध बार तंज भी कसा इस पे। इन नतीजों के साथ जब वो इंडिया ब्लॉक की बैठक में जाते हैं तो वो एक डेमोरलाइज्ड Congress होगी।
हम्म।
वो हिमाचल और कर्नाटक की जीत के साथ जब आगे बढ़ रहे थे तो वो आर्म ट्विस्टिंग वाला उनके साथ एक वो था कि भाई बिग ब्रदर तो वही है। जिस तरीके से उन्होंने अखिलेश से लेकर तमाम अपने सहयोगियों को धता बताया है, छोड़ो अखिलेश वखिलेश, तो जनता ने उनको वहां छोड़ दिया। अखिलेश अब कह रहे हैं कि मध्य प्रदेश में वो छह लोकसभा सीटें लड़ेंगे। तो ऐसे में इंडिया को और कंसोलिडेट करना अब बाकी लोगों की जिम्मेदारी हो जाएगी। Congress को पीछे रहना पड़ेगा, बैकग्राउंड में आना पड़ेगा, उसे यह मानना पड़ेगा कि हमें किसी और को आगे बढ़ाना पड़ेगा और सबको साथ होकर चलना पड़ेगा। Congress अपने दम पर अगर ये चाहती, अगर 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 इन चुनाव के नतीजे उनके पक्ष में जाते तो शायद वो एक लीडिंग फोर्स होती, वो एक गाइडिंग फोर्स होती और सब लोग उसको लाइक उसको और संबल देते हुए नजर आते कि हम आपके साथ पीछे खड़े हैं। लेकिन अब Congress को अब बिल्कुल शायद उसी का इंतजार, शायद उसी का इंतजार था कि Congress धुरी बनना चाहती, लेकिन एक प्रचंड सत्ता के सामने अगर bjp ये तीनों राज्य नहीं जीतती तो उसका नैरेटिव ये होता कि शिवराज सिंह चौहान तो जीत गए लेकिन मोदी हार गए हैं।
दूरी बन सकती थी, दूरी बन सकती थी और उसके इर्द गिर्द फिर लोग सब लोग घूमने को तैयार हो सकते थे।
ये मोदी की हार है क्योंकि मोदी अपने दम पे लड़ रहे थे चुनाव। अगर ये तीनों राज्यों में जीत जाती है bjp, जैसा कि आंकड़े बता रहे हैं, तो मोदी अनस्टॉपेबल नजर आएंगे। ऐसे मोदी के सामने आपके पास कोई ऑल्टरनेट नैरेटिव है क्या? ऐसे मोदी के सामने आपके पास कोई ऑल्टरनेट फेस है क्या? ऐसे मोदी के सामने कोई ऑल्टरनेट प्लान है क्या? ऐसे मोदी के सामने कोई ऑल्टरनेट ऑर्गेनाइजेशन आपके सामने खड़ा है क्या? इन तमाम चीजों का जवाब Congress के पास नहीं होगा और इंडिया ब्लॉक को नए सिरे से सोचना पड़ेगा। तो यह सबसे बड़ी मुश्किल आने वाली है और समय, time is running fast.
Okay, अब विनोद जी, मैं ये सोच रहा हूं क्या हम मोदी फैक्टर को कहीं कम करके तो नहीं आंक रहे? मध्य प्रदेश ठीक है, चलिए मान लिया शिवराज का बहुत बड़ा रोल है, लेकिन rajasthan भी तो bjp जीत रही है और अब ये अंतर देखिए बढ़ता जा रहा है, 111-73, वहां तो वसुंधरा राजे आगे नहीं थी। chhattisgarh में देखिए 53-35, वहां भी अंतर बहुत बड़ा हो गया, वहां भी रमन सिंह आगे नहीं थे। तो कहीं मोदी फैक्टर इंपॉर्टेंट है और हम।